अब आइए हम बात करते हैं आज के दिन जन्मे जातकों के बारे में। आज है 12 सितंबर 2024। आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनके जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई, ढेरों शुभकामनाएं। आपका जन्मदिन शुभ हो, मंगलमय हो, आपको प्रगत करें, आपका चतुर्दिक विकास हो, आपको सुख समृद्धि ऐश्वर्य पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी हो। भगवान भोलेनाथ से हार्दिक प्रार्थना है आपकी मनोरथ पूर्ण हो। Happy birthday. आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनका मूलांक होता है 3। तो खास तौर से 3, 12, 21 और 30 तिथि के जो जन्म जातक होते हैं उनका मूलांक होता है 3। 3 नंबर बड़ा महत्वपूर्ण अंक है। यह देवगुरु बृहस्पति का अंक है और जो देवगुरु बृहस्पति से प्रभावित अंक होता है, ऐसे लोग इनका बाह्य व्यक्तित्व तो आकर्षक होता है, प्रभावशाली होता है, बड़े ही स्वाभिमानी होते हैं, सेंसिटिव होते हैं, छोटी छोटी बातें इनको बड़ी हर्ट करती है। ये एक अच्छे दोस्त होते हैं और एक अच्छे शत्रु भी होते हैं। अगर शत्रुता भी ठीक से निभाते हैं, दोस्ती भी ठीक से निभाते हैं और इनकी बड़ी हाई लेवल की अपेक्षाएं होती है, एक्सपेक्टेशंस इनका बहुत हाई होता है और जो अगर इनकी अपेक्षाओं पर खरे नहीं उतरते उनको दुख होता है। एक अच्छे मित्र होते हैं, मित्र की भूमिका में बड़े जोरदार निभाते हैं, लेकिन इनको एक अच्छे मित्र का अभाव रहता है। देखा जाए तो इनका यह वर्ष काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। आप लेखक होंगे, साहित्यकार होंगे, ग्रंथकार होंगे, चतुर्दिक विकास होगा, कई महत्वपूर्ण कार्य संपन्न होंगे। यह वर्ष आपके लिए काफ़ी लाभप्रद होगा। धन की स्थिति अच्छी होगी, माता पिता की सेहत को लेकर के चिंता समाप्त होगी, आपका एकेडमिक करियर अच्छा होगा, विदेश में आपका व्यापार बढ़ेगा। देखा जाए तो जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून प्रथम छः महीने आपके लिए काफ़ी अच्छा है। इसमें उत्तरोत्तर विकास, प्रगति, धन की स्थिति शानदार होगी और आपको उत्तरोत्तर विकास से मन प्रसन्न रहेगा। पुनः आपका जो जुलाई, अगस्त, सितंबर है उतार चढ़ाव का रहेगा, कई तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा, सेहत को लेकर थोड़ी चिंता भी हो सकती है, तो सेहत पर अपना ध्यान देने की जरूरत है। पुनः आपका अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर जो अंतिम 3 महीना है उत्तरोत्तर अच्छा होगा, उसमें कई महत्वपूर्ण कार्य संपन्न होंगे, माली हालत अच्छी होगी, दूर देश की यात्रा होगी और आपकी प्रगति होगी और देखा जाए तो आप काफ़ी आगे बढ़ेंगे। सावधानी क्या बरतनी है, खान पान पर नियंत्रण रखना है, तुनक मिजाज नेचर से बचना है और प्रोफेशनल और इमोशनल रिश्तों में काफ़ी बैलेंस रखना अनिवार्य है। उपाय क्या करना है, भगवान विष्णु जी की आराधना करें, माता लक्ष्मी जी की आराधना करिए, श्री सूक्त का पाठ करिए, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवाय, इस मंत्र का जप करना आपके लिए बेहतर होगा। पुनः एक बार आपको जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई, ढेरों शुभकामनाएं, Happy Birthday. अब आइए हम बात करते हैं आज के दिन जन्मे जातकों के बारे में। आज है 12 सितंबर 2024। आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनके जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई, ढेरों शुभकामनाएं। आपका जन्मदिन शुभ हो, मंगलमय हो, आपको प्रगत करें, आपका चतुर्दिक विकास हो, आपको सुख समृद्धि ऐश्वर्य पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी हो। भगवान भोलेनाथ से हार्दिक प्रार्थना है आपकी मनोरथ पूर्ण हो। Happy birthday.
आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनका मूलांक होता है तीन, तो खास तौर से तीन, बारह, इक्कीस और तीस तिथि के जो जन्म जातक होते हैं उनका मूलांक होता है तीन। तीन नंबर बड़ा महत्वपूर्ण अंक है। यह देवगुरु बृहस्पति का अंक है और जो देवगुरु बृहस्पति से प्रभावित अंक होता है, ऐसे लोग इनका बाह्य व्यक्तित्व तो आकर्षक होता है, प्रभावशाली होता है, बड़े ही स्वाभिमानी होते हैं, सेंसिटिव होते हैं, छोटी छोटी बातें इनको बड़ी हर्ट करती है। ये एक अच्छे दोस्त होते हैं और एक अच्छे शत्रु भी होते हैं। अगर शत्रुता भी ठीक से निभाते हैं, दोस्ती भी ठीक से निभाते हैं और इनकी बड़ी हाई लेवल की अपेक्षाएं होती है, एक्सपेक्टेशंस इनका बहुत हाई होता है और जो अगर इनकी अपेक्षाओं पर खरे नहीं उतरते उनको दुख होता है। एक अच्छे मित्र होते हैं, मित्र की भूमिका में बड़े जोरदार निभाते हैं, लेकिन इनको एक अच्छे मित्र का अभाव रहता है। देखा जाए तो इनका यह वर्ष काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। आप लेखक होंगे, साहित्यकार होंगे, ग्रंथकार होंगे, चतुर्दिक विकास होगा, कई महत्वपूर्ण कार्य संपन्न होंगे। यह वर्ष आपके लिए काफ़ी लाभप्रद होगा। धन की स्थिति अच्छी होगी, माता पिता की सेहत को लेकर के चिंता समाप्त होगी, आपका एकेडमिक करियर अच्छा होगा, विदेश में आपका व्यापार बढ़ेगा। देखा जाए तो जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून प्रथम छः महीने आपके लिए काफ़ी अच्छा है। इसमें उत्तरोत्तर विकास, प्रगति, धन की स्थिति शानदार होगी और आपको उत्तरोत्तर विकास से मन प्रसन्न रहेगा। पुनः आपका जो जुलाई, अगस्त, सितंबर है उतार चढ़ाव का रहेगा, कई तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा, सेहत को लेकर थोड़ी चिंता भी हो सकती है, तो सेहत पर अपना ध्यान देने की जरूरत है। पुनः आपका अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर जो अंतिम तीन महीना है उत्तरोत्तर अच्छा होगा, उसमें कई महत्वपूर्ण कार्य संपन्न होंगे, माली हालत अच्छी होगी, दूर देश की यात्रा होगी और आपकी प्रगति होगी और देखा जाए तो आप काफ़ी आगे बढ़ेंगे। सावधानी क्या बरतनी है, खान पान पर नियंत्रण रखना है, तुनक मिजाज नेचर से बचना है और प्रोफेशनल और इमोशनल रिश्तों में काफ़ी बैलेंस रखना अनिवार्य है। उपाय क्या करना है, भगवान विष्णु जी की आराधना करें, माता लक्ष्मी जी की आराधना करिए, श्री सूक्त का पाठ करिए, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवाय, इस मंत्र का जप करना आपके लिए बेहतर होगा। पुनः एक बार आपको जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई, ढेरों शुभकामनाएं, Happy Birthday.